अब घर पर ही बनेगा आपका राशन कार्ड, नहीं पड़ेगी राशन दफ्तर के चक्कर काटने की जरूरत। ऐसे करें इसके लिए अप्लाई।
अगर आपको हमारे वीडियो अच्छा लगता है तो हमारी वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें और हमारी वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें वो फेसबुक और व्हाट्सएप सभी जगह। और हमारी लेटेस्ट वीडियो जुड़ने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और इस बेल आइकन को जरूर दबाएं।
घर बैठे ऐसे बनवा राशन कार्ड, नहीं पड़ेगी दफ्तर के चक्कर काटने की जरूरत। हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel DK2 NEWS में। नई दिल्ली, जब से कोरोना संकट शुरू हुआ है तभी से सरकार ये सुनिश्चित करने के लिए कई कदम उठाए हैं कि गरीबों को राशन जरूर मिले। इसके लिए हर संभव प्रयास किया जा रहा है। इसी कड़ी में one nation one ration card योजना की शुरुआत की गई है। इस योजना का फायदा उन गरीब मजदूरों को ही दिया जाएगा जो काम करने के लिए एक राज्य से दूसरे राज्य में आते जाते रहते हैं। One nation one ration card के तहत प्रवासी मजदूर दूसरे राज्यों में भी रियायती दरों पर अनाज ले सकते हैं, मगर ध्यान रहे कि बिना राशन कार्ड के इस योजना का लाभ नहीं उठाया जा सकता है। हम यहाँ आपको बताएंगे कि आप घर बैठे कैसे राशन कार्ड बनाया जा सकता है, बिना चक्कर काटे मिलेगा राशन कार्ड। अगर आपने अभी तक राशन कार्ड नहीं बनवाया है तो टेंशन की बात नहीं है। आपको पुराने समय की तरह राशन कार्ड बनवाने के लिए बार बार राशन दफ्तर के चक्कर काटने की जरूरत नहीं पड़ेगी। आप घर बैठे स्मार्टफोन से ऑनलाइन ही राशन कार्ड के लिए आवेदन किया जा सकता है। अच्छी बात यह है कि सभी राज्यों की राशन कार्ड वेबसाइट उपलब्ध है। जो जिस स्टेट का रहने वाला है उसी की राशन कार्ड वेबसाइट पर आवेदन कर सकता है। किसे मिलता है राशन कार्ड? राशन कार्ड के लिए पहली शर्त यह है कि वो भारत का नागरिक होना चाहिए। सिर्फ किसी भारतीय को ही राशन कार्ड दिया जा सकता है। दूसरी बात यह है कि यदि कोई नाबालिग है, यानी उसकी आयु 18 साल से कम है, तो उसका नाम माता-पिता या अभिभावक के राशन कार्ड में जोड़ दिया जाएगा। मगर यदि किसी की आयु 18 साल से उस ज़्यादा है तो वह अपना निजी राशन कार्ड बनवाने के लिए आवेदन कर सकता है। जाने किस वेबसाइट पर विजिट करना होगा। राशन कार्ड के लिए आवेदन करने के लिए आपको सबसे पहले उस राज्य के आधिकारिक वेबसाइट पर जाना होगा जिसमें आप रहते हैं। उदाहरण के लिए यदि आप राजस्थान से हैं तो आपको H T T P food dot raj dot N I C dot in पर जाकर अप्लाई कर सकते हैं। इसी तरह आप यूपी, बिहार तथा बाकी राज्य के लोगों को अपने राज्य की वेबसाइट पर जाना होगा। हम यहाँ एक link H T T P e जवाब dot Aadhaar dot N I C dot in दे रहे हैं। इसमें तमाम राज्यों की वेबसाइट उपलब्ध है। कैसे कर सकते हैं आवेदन? राज्य की वेबसाइट पर पहुंचने के बाद आपको अप्लाई फॉर राशन कार्ड के बटन पर क्लिक करना होगा। बतौर आईडी आपको Aadhaar card, voter ID card, passport, health card और ड्राइविंग लाइसेंस आदि की जरूरत पड़ेगी। राशन कार्ड के लिए कुछ चार्ज देना होता है जो बहुत कम है। आवेदन के साथ साथ कुछ शुल्क भी जमा करके फॉर्म को सबमिट कर दे। इसके बाद फील्ड वेरिफिकेशन किया जाएगा, यानी आपके पते पर अधिकारी जांच पड़ताल करेगा, फिर आपका राशन कार्ड तैयार हो जाएगा।
मोबाइल नंबर कैसे अपडेट करें? यदि आप अपना मोबाइल नंबर राशन कार्ड में अपडेट करना चाहते हैं तो यह काफ़ी आसान है। यदि आप दिल्ली के निवासी हैं तो सबसे पहले आपको H T T P S N F S dot Delhi dot government dot in पर जाना होगा। ये यह लिंक सिर्फ दिल्ली के लोगों के लिए है, बाकी राज्यों के लिए लिंक एड्रेस अलग-अलग होते हैं। इस लिंक के खुलने पर यहाँ आपको चार बॉक्स दिखाई देंगे। पहला box Aadhaar number of head of household N F S I D, यहाँ अपने परिवार के मुख्य सदस्य का आधार और एन एफ एस I D डाले। इसके बाद वाले बॉक्स में राशन कार्ड नंबर लिखे। अगले बॉक्स में परिवार के मुखिया का नाम और चौथे बॉक्स में नया मोबाइल नंबर दर्ज करना होगा। फिर आपको सेव बटन पर क्लिक करना होगा। इससे आपका मोबाइल नंबर राशन कार्ड में अपडेट हो जाएगा। असल में राशन कार्ड में पुराना मोबाइल नंबर दर्ज हो तो आपको काफी नुकसान हो सकता है। यदि आपका नंबर अपडेट न हो तो सरकार की तरफ से किए गए बदलाव या राशन कार्ड दुकान पर अनाज बंटने की जानकारी आपको नहीं मिल पाती है। अगर आप हमारे द्वारा ऐसी लेटेस्ट वीडियो और पाना चाहते हैं तो हमने वीडियो को नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, वहां से आप हमारी और लेटेस्ट वीडियो के बारे में जानकारी प्राप्त कर सकते हैं।
अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगता है तो हमारे वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें फेसबुक और व्हाट्सएप सभी जगह। और हमारी लेटेस्ट वीडियो जुड़ने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और इस बेल आइकन को जरूर दबाएं।